जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं साल 2023 में कितने सूर्य ग्रहण होंगे, कितने चंद्र ग्रहण होंगे, ग्रहण का समय और सूतक काल क्या होगा, ग्रहण किस राशि में लगेगा, ग्रहण के दौरान योग और नक्षत्र क्या होंगे, ग्रहों की स्थिति क्या होगी और धनु राशि के लोगों पर क्या प्रभाव डालेगी, जानेंगे सभी बातों के बारे में। तो दोस्तों आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और जुड़ जाएँ हमारे चैनल के साथ। तो दोस्तों बात करते हैं साल 2023 में कितने ग्रहण लगने जा रहे हैं। तो बात करते हैं विस्तार से। खगोलीय और धार्मिक दोनों दृष्टियों से ग्रहण को एक महत्वपूर्ण घटना माना जाता है और पिछले साल की तरह इस साल यानी 2023 में चार ग्रहण लगने जा रहे हैं। इनमें से दो सूर्य ग्रहण होंगे और दो चंद्र ग्रहण होंगे। 2023 का पहला सूर्य ग्रहण जो कि 20 अप्रैल 2023 दिन गुरुवार को बैसाख महीने के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि को लगेगा और ग्रहण का जो समय होगा वो 20 अप्रैल को सुबह सात बजकर पांच मिनट से शुरू होगा, जो कि दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट पर समाप्त होगा। सूर्य ग्रहण की अवधि पांच घंटे चौबीस मिनट होगी। सूर्य मेष राशि में होगा, अश्वनी नक्षत्र होगा, विस्कुंभ योग बनेगा। और सूर्य ग्रहण के समय एक ही घर में चार ग्रह मौजूद होंगे, यानी मेष राशि में सूर्य, बुध, राहु और चंद्रमा विराजमान होंगे। यानी धनु राशि के पंचम भाव में चतुर्ग्रही योग बनेगा, बुधादित्य योग भी बनेगा। सूर्य ग्रहण का सूतक काल ग्रहण से 12 घंटे पहले शुरू हो जाता है और सूर्य ग्रहण की समाप्ति तक होता है। यह सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा, इसलिए सूतक काल भी मान्य नहीं होगा। यह सूर्य ग्रहण कंबोडिया, चीन, America, Malaysia, Singapore, Australia, Indonesia आदि देशों में दिखाई देगा। ग्रहण के दौरान मंगलदेव आपके सप्तम भाव में विराजमान होंगे, तो ऐसे में जो लोग साझेदारी में कोई कारोबार कर रहे हैं वो थोड़ा सा सावधानी रखें, अपने पार्टनर से सभी बातों को स्पष्ट करके चलें। देवगुरु बृहस्पति आपके चतुर्थ भाव में होंगे, जो कि परिवार में खुशियां लाने का काम करेंगे। इस दौरान भूमि, भवन आदि से अच्छे लाभ की प्राप्ति होगी। यहां से देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि आपके दसम भाव पर होगी और गुरु की दृष्टि जिस भाव पर होती है वहां अमृत के समान फल की प्राप्ति होती है, यानी कैरियर ऊंचाइयों पर होगा, व्यापार व्यवसाय में अच्छी उन्नति देखने को मिलेगी और अच्छा लाभ प्राप्त होगा। यह समय आपके लिए किसी चमत्कार से कम नहीं होगा।
शुक्रदेव आपके छठे भाव में होंगे तो यहाँ ये आपके स्वास्थ्य को प्रभावित करेंगे, साथ ही आपके खर्चे भी बढ़ाएँगे, लेकिन आपसे कठिन परिश्रम भी करवाएँगे और आपको अच्छा लाभ भी देने का कार्य करेंगे। शनिदेव आपके तृतीय भाव में होंगे तो ऐसे में आपके पराक्रम में वृद्धि होगी, आध्यात्म की ओर झुकाव होगा, किसी यात्रा पर जाने के योग बनेंगे। भाई बहनों का पूर्ण सपोर्ट आपको मिलेगा और भाग्य का पूरा पूरा साथ मिलेगा। शनि की कृपा दृष्टि आप पर बनी होगी। आपकी मेहनत, आपके किए गए प्रयास सफल होंगे और आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। केतु आपके लाभ भाव में होंगे तो यहाँ केतु आपको थोड़ा सा प्रभावित करेंगे, तो थोड़ा सा यहाँ सावधानी रखनी होगी। साल 2023 का दूसरा ग्रहण चंद्र ग्रहण होगा, जो कि 5 मई 2023 शुक्रवार को लगेगा। ग्रहण के दौरान चंद्रमा तुला राशि में होगा, यानी धनु राशि के लोगों के लिए लाभ भाव में होगा, एकादश भाव में। 5 मई 2023 बैसाख माह का शुक्ल पक्ष का शुक्रवार का दिन होगा। इस दिन पूर्णिमा तिथि होगी, स्वाति नक्षत्र होगा, सिद्धि योग बनेगा। मेष राशि में चार ग्रह बुध, गुरु, सूर्य और राहु विराजमान होंगे। तुला राशि में दो ग्रह विराजमान होंगे, चंद्रमा और केतु। यह ग्रहण भारत में दिखाई देगा। ग्रहण का जो समय है वो रात आठ बजकर पैंतालीस मिनट से शुरू होगा और रात एक बजे तक समाप्त होगा। ग्रहण का सूतक काल ग्रहण से नौ घंटे पहले शुरू हो जाता है, तो इसलिए सूतक काल भी मान्य होगा। तो मंगल यहाँ आपके सप्तम भाव में विराजमान होगा। शुक्रदेव आपके अष्टम भाव में विराजमान होंगे, तो ऐसे में बड़े बदलाव आपको देखने को मिलेंगे और शुक्र की दृष्टि आपके लाभ भाव पर होगी, तो ऐसे में लाभ के अवसर आपको मिलेंगे। परिवार में खुशियों का आगमन होगा। इस दौरान आपके रिश्ते मजबूत होंगे, प्रेम जीवन अच्छा होगा, कोई शुभ समाचार भी प्राप्त होगा। शनि तृतीय भाव में विराजमान होंगे, तो यहाँ आपके पराक्रम में वृद्धि होगी, भाई बहनों का पूरा साथ आपको मिलेगा और साथ ही भाग्य साथ देगा, क्योंकि यहाँ शनि की दृष्टि आपके भाग्य भाव पर होगी, तो शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े लोगों को भी यह समय अच्छा साबित होगा। बात करें इस साल के तीसरे ग्रहण के बारे में, तो साल का जो तीसरा ग्रहण होगा वो सूर्य ग्रहण होगा, जो कि 14 अक्टूबर 2023 शनिवार के दिन लगेगा। इस दिन अश्विन माह का कृष्ण पक्ष का यह दिन होगा, अमावस्या तिथि होगी। ग्रहण जो है कन्या राशि में लगेगा और कन्या राशि में सूर्य के साथ साथ चंद्र और बुध भी विराजमान होंगे। मेष राशि में दो ग्रह मौजूद होंगे, राहु और गुरु। तुला में मंगल और केतु विराजमान होंगे और सूर्य ग्रहण तीन बजकर तीन मिनट पर शुरू होगा और आठ बजकर पचपन मिनट पर समाप्त होगा। यह ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा, इसलिए सूतक काल भी मान्य नहीं होगा। ग्रहण के दौरान मंगल देव आपके लाभ भाव में विराजमान होंगे और बुध, सूर्य और चंद्रमा ये आपके कैरियर और व्यवसाय के भाव में विराजमान होंगे, यानी दसम भाव में। देवगुरु बृहस्पति आपके पंचम भाव में होंगे और गुरु के साथ साथ राहु भी होंगे। तो पंचम भाव में स्थित गुरु और राहु की युति चंडाल योग बनाएगी। इससे आपको संतान पक्ष पर कष्ट होगा। तो ऐसे में अपने संतान पर ध्यान रखें। साथ ही प्रेम संबंधों में भी खटास आ सकती है। छात्रों का मन पढ़ाई में नहीं लगेगा। तो इसके लिए राहु और गुरु के मंत्रों का जाप करें तो कुछ इसमें फायदा होगा। बात करें इस साल के चौथे ग्रहण के बारे में, यानी साल का अंतिम ग्रहण जो होगा वो चंद्र ग्रहण होगा, जो कि 28 अक्टूबर 2023 अश्विन माह का शुक्ल पक्ष का शनिवार का दिन होगा। चंद्र ग्रहण मीन राशि में लगेगा, रेवती नक्षत्र होगा, हर्षण योग बनेगा और यह ग्रहण भारत में दिखाई देगा, इसलिए सूतक काल भी मान्य होगा। अंतिम ग्रहण यानी चंद्र ग्रहण 28 अक्टूबर को दोपहर एक बजकर छह मिनट से शुरू होगा और दोपहर दो बजकर बाईस मिनट तक रहेगा और ग्रहण का सूतक काल पाँच बजे से शुरू हो जाएगा। ग्रहण के दौरान तुला राशि में चार ग्रह मंगल, बुध, सूर्य और केतु विराजमान होंगे। मेष राशि में दो ग्रह राहु और गुरु विराजमान होंगे। ग्रहण के दौरान कुछ सावधानियाँ भी रखनी होंगी, क्योंकि ग्रहण के समय नकारात्मक ऊर्जा बढ़ जाती है, इसलिए ऐसे में कोई नया कार्य शुरू ना करें। गर्भवती महिलाएँ घर से बाहर ना निकलें। तेज धार वाली चीजें, चाकू छुरी का इस्तेमाल ना करें। ऐसा करने से बच्चे पर बुरा प्रभाव पड़ता है। सूर्य ग्रहण के पश्चात, यानी सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण जो भी ग्रहण है उसके पश्चात स्नान आदि करने के बाद अपनी सामर्थ्य के अनुसार दान पुण्य अवश्य करें और आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें। ऐसा करने से नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है और सकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव होता है। तो दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। जय माता दी दोस्तों।